नमस्ते, मैं प्रभाकर चौरसिया। राष्ट्रीय दुग्ध विकास बोर्ड के प्रयोगशाला में दूध का परीक्षण किया गया और उस दूध में गुणस्तरहीन दूध पाया गया और कितनों में तो फैट्स की कमी दिखाई गई और उसमें फैट्स की कमी होने के कारण से उस दूध का गुणस्तरहीनता भी प्रमाणित होता है। ऐसे कई दूध है जिसमें उसका जो गुण होना चाहिए वो गुण भी नहीं मिलता है, क्योंकि हमारे गांव घर के दूधों में तो लोग पानी मिला लेते हैं, लेकिन जो बाजार में प्राप्त दूध होता है उसमें विभिन्न केमिकल्स मिला करके भी बनाए जाते हैं। और आप सुने होंगे कि दूध में विभिन्न मिलावटी होने के कारण से लोग बीमार पड़ जाते हैं, यहाँ तक कि उनके बच्चों को वो दूध खिलाया जाता है, उन दूधों से भी बीमार पड़ते हैं। आपको जहर दिया जाएगा तो आप जहर तो नहीं खाएंगे, लेकिन आपके खाना में धीरे-धीरे जहर मिला करके दिया जा रहा है। जो आप तरकारी यूज करते हैं उन तरकारियों में भी विभिन्न विषादी जो औषधि छड़का जाता है, छींटा जाता है, उनके माध्यम से भी आपको जहर दिया जा रहा है। आपके विभिन्न खाना के माध्यम से आपके शरीर में जहर फैलाया जा रहा है ताकि आप बीमार हो और अस्पतालों तक जाए और अस्पतालों में जा करके आप अपना पैसा खर्च करें। आप अपने जीवन शैली पर ध्यान नहीं देते हैं, आप अपने खान पीन पर ध्यान नहीं देते हैं। अक्सर लोग शाकाहारी भोजन तो करते हैं, लेकिन इन शाकाहारी चीज़ों में भी लोग मिलावटी करने लगे हैं। तो आपके स्वास्थ्य वर्धक चीज़ों के लिए, आपकी स्वास्थ्य ठीक रखने के लिए आपको क्या करना चाहिए, आपको कैसा भोजन करना चाहिए ताकि आप अच्छे रहे, स्वस्थ रहे, निरोग रहे। पहले के ज़माने में लोग 100 वर्ष की उम्र पार कर जाते थे, लेकिन आजकल वही 100 वर्ष की उम्र जीने के लिए कितना कठिन हो रहा है। लोग लगभग 70 से 80 वर्ष के या फिर 60 के 70 वर्ष की उम्र में ही विभिन्न बीमारियों का शिकार हो जाते हैं। उन्हें हार्ट अटैक आने लगता है, उन्हें चीनी की बीमारी होने लगता है, उन्हें विभिन्न किस्म की तनाव होने लगता है, उन्हें माइग्रेशन की प्रॉब्लम और उन्हें विभिन्न किस्म की माइंड की मानसिक तनाव होने लगता है, डिप्रेशन होने लगता है। आजकल के लोगों में विभिन्न किस्म की ऐसी बीमारी देखने को मिल रही है। आखिर कहीं ना कहीं इसका कारण हमारा खाना भी हो रहा है। हम खाने में क्या उपयोग कर रहे हैं और उन खानों का जो गुणस्तरता है उसे हम ना पहचान करके खाने से हमारे विभिन्न किस्म की रोग हमारे घरों तक आ रहा है। तो हमें उन सब की जांच तो करने की हमारे अंदर उतना इंस्ट्रूमेंट नहीं है, लेकिन इस पर सरकार को ध्यान देना चाहिए। हमारे जो आगाड़ी के जो नेता हैं, जो हमारे कर्मचारी हैं, उन लोगों को ध्यान देना चाहिए। और ऐसे कुछ लोग हैं जो करप्शन करते हैं, भ्रष्टाचारी करते हैं और इन चीज़ों पर बोलते नहीं हैं। समाज कई बार कुछ भ्रष्टाचारियों से नहीं बिगड़ता है, कुछ आतंकवादियों से समाज नहीं बिगड़ता है, कुछ ऐसे ऐसे अच्छे कहलाने वाले लोग भी रहते हैं जो इन बुराइयों के खिलाफ में नहीं बोलते हैं और इन बुराइयों को जबकि उनको अधिकार मिला है वो ऑथेंटिक रूप से कार्य कर सकते हैं, उनका अधिकार है बोलने का, लेकिन ना बोलने के कारण से कुछ लोग जो समाज में होते हैं वो गलतियां करते रहते हैं, करते रहते हैं और समाज के लोग इसका भुगतान भरते रहते हैं। तो समाज में ऐसे कुछ लोग हैं जो समाज में गलत कार्य करके पैसा कमाना चाहते हैं। जैसे कि हमारे समाज में लागू पदार्थ का सेवन करने के लिए सख्त मनाही किया गया है और ऐसे व्यापार करने वाले लोगों को जेल में रखा जाता है, पकड़ा जाता है। कई ऐसे लोग जो व्यापारिक जो नाका है बीरगंज का, रक्सौल का, इन रास्ते होते हुए भी कई लागू पदार्थ का सेवन करने वाले चीज़ों का व्यापार करते हैं और पकड़े जाते हैं। सोचिए अगर उस पुलिस वाले लोग इन चीज़ों को छोड़ दे तो उसका बिक्री तो नेपाल में बढ़ेगा ही और उससे जो लोग सेवन करके बीमार होंगे या फिर उनसे जो बीमार हो रहे हैं उनसे भी और ट्रांसफॉर्म उनमें ट्रांसफॉर्म होकर के जो बीमारियां बढ़ेगा वो देश के लिए खतरा साबित हो सकता है। इसलिए हम चाहते हैं कि हम एक सभ्य समाज के नागरिक हैं, राष्ट्र को अच्छा बनाना चाहते हैं तो हम सबको मिल करके काम करना चाहिए और एक दूसरे को समन्वय करके चलना चाहिए, तभी हम एक असल समाज का निर्माण कर सकते हैं। हमारे बच्चों को पढ़ाया जाता है कि हमारे दैनिक जीवन में खाना का कितना महत्व है, खाना किस लिए खाना चाहिए और कितना खाना चाहिए। खाना हमारे जीविका को जीने के लिए अच्छी बात तो है, लेकिन दिन रात खाते रहना भी ये बहुत गलत हो सकता है, क्योंकि चीनी में स्वाद तो है, चीनी मीठा तो है, लेकिन चीनी ज़्यादा खाने से भी तीता लगने लगता है। इसलिए समाज में हर चीज़ का महत्व है। जैसे आजकल मोबाइल का हम देख रहे हैं, मोबाइल हमारे लिए उतना ही आवश्यक है, हर चीज़ उसमें व्यवस्थित रूप से वहाँ पर संचालित किया जा रहा है, लेकिन फिर भी मोबाइल चलाते चलाते आप उसका एडिक्ट अगर हो जा रहे हैं, उसका अगर दुर्व्यसन में आप फंस चुके हैं तो मोबाइल आपके लिए गलत साबित हो सकता है। लेकिन मोबाइल तो आज पूरा कंप्यूटर का काम कर रहा है, इसलिए मोबाइल का आपने सदुपयोग ना करके दुरुपयोग करने लगे, इसलिए मोबाइल आपके लिए खराब साबित हो रहा है। इसलिए हम चाहते हैं कि हम जब तक जीवित रहे, हम जब तक इस संसार में हैं, तब तक हमारे आंखों की रोशनी बनी रहे, हमारे नाक, कान, आँख, मुख और ये हाथ, गोड़ जितने भी है, हमारे शरीर के एक एक अंग सुरक्षित रहे और स्वस्थ रहे, लेकिन हम इन पर ध्यान नहीं दे पाते हैं। हम भौतिकवाद की तरफ आगे बढ़ते हैं और इच्छाओं की पूर्ति करते हैं तो हम अपने मन को नियंत्रण नहीं कर पाते हैं और अपने शरीर की एक एक अंगों को खराब करते जाते हैं। हमें अपना जीवन तो प्यारा है, हमें इस लाइफ से प्यार तो है, हमें लगता है कि हम सुरक्षित तो रहे, लेकिन उस पर जो त्याग है, तपस्या है, उसमें जो बरतने वाले चीज़ है उन पर हम कभी सोच नहीं पाते हैं, क्योंकि हम बाजारों की चीज़ खाने में ज़्यादा उत्सुकता जनाते हैं, क्योंकि बाजारों की चीज़ों में कुछ मिला करके ऐसे दिए जाते हैं जो आपके शरीर के लिए हानिकारक है। और बाजार के चीज़ खा रहे लोगों के आप एक बार परीक्षण करिए, उन लोगों में ज़्यादा बीमारी की शंका देखने को मिलता है। इसलिए आप अपने घर की पौष्टिक आहार लेंगे तो आपके शरीर पर ताजगी बनी रहेगी, आपकी शरीर स्वस्थ रहेगा। और जब नागरिक स्वस्थ रहेंगे तब इस देश का कुछ अच्छा हो सकता है, इस देश के विकास में भी आप सहयोग कर सकते हैं। तो क्या आप नहीं चाहते कि आपका राष्ट्र ऊंचा हो, आपके राष्ट्र स्वस्थ हो, मजबूत हो, ताकि आप आगे बढ़ सके, आप अपनी गरीबी को दूर कर सके, आप समाज में एक अच्छे कार्य करने के लिए आप अपना भी सहभागिता जना सके। यदि आप चाहते हैं तो आपको समाज में आना होगा, समाज के लोगों को सूचित करना होगा, समाज के लोगों को जागृत करना होगा। कई बार होता है कि किताबी शिक्षा से सब कुछ नहीं होता है, इसलिए किताबी शिक्षा तो है ही, लेकिन व्यवहारिक रूप में सड़क पर आकर के या फिर समाज के अंदर आकर के ऐसे बातों को प्रमाणित कर करके हमें इस कार्य को करना होगा, तभी जाकर के हम अपने समाज को, राष्ट्र को अच्छा बना सकते हैं, हम अपने समाज में ऐसे जागृति फैला सकते हैं। कई बार ऐसे लोग होते हैं, साधु संत होते हैं, जो आपको हमेशा कहते होंगे आप ब्रह्मचर्य का पालन करें, आप शाकाहारी भोजन का पालन करें, आप सदा जीवन और उच्च विचार का पालन करें, ऐसे नैतिकवान चरित्रवान बनने की आपको प्रेरणा देते हैं। लेकिन इन बातों को आप सुनने के लिए सुन तो लेते हैं, लेकिन अपने जीवन में इसका पालन नहीं करते हैं, जिस कारण से होता यही है, दिन भरी करायो दक्षिणा हरायो जैसे काम हो जाता है। सुनने के लिए वेद शास्त्र आज भी सुनाई जाते हैं, सुनाने के लिए आज भी वही पाठ कराया जा रहा है, लेकिन आप गलत चीज़ों में ज़्यादा ध्यान देने लगते हैं, गलत चीज़ों के रील्स देखने में आप लोग फंस जाते हैं, गलत चीज़ों का अनुसरण करने में आप लोग फंस जाते हैं और सही चीज़ कहीं दूर आपसे छूट करके चला जाता है। और समाज में ऐसे कई कुकृत्य होते हैं, बलात्कार जैसे घटनाएं घटते हैं, आपराधिक घटनाएं घटते हैं, लोगों की हत्याएं करने जैसे घटना घटित होता है। कहीं ना कहीं आपकी मानसिक ये बीमारी का दिखा रहा है। इसलिए आपको चाहिए कि आप एक समाज के सभ्य नागरिक हैं, समाज को अच्छा बनाना चाहते हैं, समाज को एक अच्छे दिशा में लेकर के जाना चाहते हैं, तो आपको भी इस समाज से कनेक्टेड होकर के कुछ अच्छे कार्य की शुरुआत करना चाहिए और अच्छे कार्य करके आप अपना भी नाम और प्रख्यात कर सकते हैं, ताकि हम अपने राष्ट्र को मजबूत बना सके, ताकि हम अपने राष्ट्र के लोगों को मजबूत बना सके और विश्व तक अपना एक अलग पहचान बना सके। यदि आप भी चाहते हैं कि इस अभियान से जुड़े और ऐसे कार्य करें तो कोई अच्छा संगठन से आप जुड़ सकते हैं, कोई अच्छा व्यक्ति का संगत कर सकते हैं, या फिर खुद का अपना एक अलग संगठन बना करके इन कार्यों में जुड़ सकते हैं, सामाजिक सेवा में जुड़ सकते हैं, ताकि हमारे समाज में जो हो रहे कुकृत्य है इनसे रोक करके हम समाज को सुसंगठित बना करके अच्छे कार्य कर सके।
ताकि हमारे समाज के लोग भी सुखी रहे, स्वस्थ रहे, निरोग रहे और हम भी शांति से रहे। नहीं तो अशांति तो पूरे दुनिया में छाया हुआ है। रूस और यूक्रेन का युद्ध हो, हमास और इजराइल का युद्ध हो, या फिर युद्ध जहां भी चल रहा है, अशांतिमय वातावरण है, लेकिन कम से कम हम तो शांति से रहे। तो आइए, वीडियो यदि आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और नए हैं चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। नमस्ते, धन्यवाद।